हेलो गाइज, मैं शालीनी, स्वागत करती हूँ आप सब का Learners Academy में प्रीविस वीडियो में हमने देखा था एक variable और data type क्या होते हैं और data type और variable का आपस में क्या relation है उस वीडियो में मैंने आपको एक example की help से इस concept को explain किया था तो उसी topic को आगे बढ़ाते हुए आज हम discuss करेंगे कि Excel VBA में कितनी तरह के data types होते हैं वो data types कितनी memory occupy करते हैं और किस range का data वो accept करते हैं तो ये सारी queries में आपकी इस वीडियो में solve करने वाली हूँ जो लोग first time मेरे चानल पर visit कर रहे हैं उनको मैं information देना चाहती हूँ कि मेरे चानल पर आपको Microsoft Office related सारे वीडियो मिलेंगे और वो भी एक sequence में मिलेंगे तो आप एक बार हमारी playlist दुरूर चेक कीजिए तो चलिए इस tutorial को start करते हैं इससे पहले बात करेंगे data types क्या है जैसे मैंने आपको previous वीडियो में बताया जब भी हम कोई data अपने VBA में store करते हैं या macro लिखते हुए हमें किसी data की requirement होती है और वो data किस तरहां का है उसको represent करता है data type अब suppose कीजिए मुझे एक number की requirement है मैंने लिखा 5 तो अब ये 5 क्या है compiler को नहीं पता ये 5 क्या है तो हमें अपने compiler को बताना पड़ेगा कि भाईया 5 जो है मेरा क्या है integer है तो इसलिए मुझे उसकी जो data type है वो मैं integer ले सकती हूँ byte ले सकती हूँ इसी तरह से अगर मैंने एक word लिखा hello तो hello क्या है compiler को नहीं पता फिर से हमें compiler को पताना है कि hello क्या है हमारी एक string है तो उसके लिए मैं data type क्या लूँगी string कुई आप character डालते है मैंने c लिखा के ला या z लिखा तो उसके लिए data type होगी क्या तो इस तरह समें हमारे पास बहुत तरह की data types है depend करता है user किस तरह का data लेना चाहता है अपनी code में उसी के हिसाब से हम अपनी data type को select करेंगे तो आईए मैं आपको बताती हूँ कि Excel VBA में हमारे पास कितने टाइप की data types होती है उसके लिए हम developer tab में जाएंगे visual basic पे मैं click करूंगी और यहां से मैं click करूंगी help पे या तो आप help पे click कर दीजे या फिर आपको यहां पे एक blue color का question mark का symbol दिखाई दे रहा उस पे आप click कीजिए तो देखिए जैसे आप click करेंगे window open हो जाएगी तो इसमें मुझे search करना है data type मैंने लिखा summary तो जैसे मैंने data type summary सर्च करूंगी तो बहुत सारी options आजाएंगी हम select करेंगे data type summary visual basic तो जैसे मैंने open किया तो यह देखिए यह कुछ ऐसे data types के list open हो गई है जो हम अपने VBA के code में use कर सकते हैं स्टार्ट करूंगी मैं सबसे पहले byte से एक byte क्या है byte क्या है ऐसा data type जो आप लेंगे और वो कितनी memory store करेगा एक byte memory store करेगा किसी भी data को memory में store करवाने के लिए तो जैसे suppose कीजे मैंने बोला 5 5 को मैंने एक as a byte data type ले लिया 5 मेरा क्या है byte data type का data है तो वो 5 जो है memory में कितनी occupy करेगा space that is 1 byte इसी तरह से अगर आप single character लेते हैं आपने बोला C तो C क्या है single character है वो पूरी string नहीं है तो उसके लिए आप जो data type लेंगे that will be care और वो कितने bytes लेगा 2 bytes और देखिए हमेशा ऐसा नहीं है कि ये 1 byte और 2 byte इनके लिए reserve है ये depend करता है कई बर आपके platform पे भी depend करता है तो कई-कई ऐसी data types होती है जो dependent होती है आपके platform पे वो कित 20 bytes occupy करेंगी अब suppose कीजे मुझे value लेनी है 5.3 तो 5.3 के लिए जो मैं data type लोंगी नामे byte लोंगी नामे integer लोंगी अब ये decimal value है तो उसके लिए यहां तो मैं data type लोंगी decimal या फिर मैं लोंगी double तो देखे यहां पे decimal है 16 bytes वो occupy करता है तो उसकी जो range है वो देखिए 0 से लेके य ये सारी values अब ये range क्या होती है ये मैं आपको अभी later on explain करूंगी तो अभी के लिए आप इतना समझ लेजिए कौन कौन सी data types आपने data के लिए use करेंगे और वो memory में कितनी space occupy करेंगी तो next double है double आपकी 8 bytes लेती है similarly अगर आप कोई integer ले रहे हैं तो वो 4 bytes लेगा और उसकी range य calculate करते हैं यह मैं आपको calculate करके दिखाऊंगी तो आप हैं तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रही है तो बहुत सारी ऐसी data types हैं जो हम अपने data के according use करेंगे अगर आपने date लेनी है कोई time डालना है तो उसके लिए आप यहां पे date ले सकते हैं इसकी help से आप data and time insert कर सकते हैं code में तो इस तरह depend करता है आपके data के उपर आपने किस तरहां का data लिया है और उस data के लिए आप क्या data type use करने वाले हो अगर आप कोई भी value 0 और 1 की form में represent करना चाहते हैं जिसको हम true false कहते हैं boolean expression जो होता है उसके लिए हम जो data type लेंगे that will be boolean mostly cases में यह two bytes occupy करता है अब वापेस रहते हैं अपनी excel की sheet की तरफ और मैं आपको यहाँ पर calculate करके दिखाऊंगी कि किस तरहां से कोई variable जो है आप उसको value देते हो और वो किस range की values को accept करता है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो byte की range that is 0 to 255 तो यह range कैसे calculate हुई तो देखिए सबसे पहले अगर मैं byte की बात करूँ तो जो मेरा byte होता है आपको बता है कि जो memory में space occupy की जाती है वो उसकी बहुत सारी unit sense को define करने की bit होती है byte होती है nipple होता है then mb kb यह सब आपने सुना होगा तो सबसे जो smallest unit है किसी भी memory को measure करने की that is bit तो bit की form में अगर हम बात करें यहां पर तो जो byte होगी वो bit से उपर वाली unit है सबसे smallest unit है memory की that is bit अब यह जो bit होती है यह एक ही value contain करेगी या 0 या 1 हमारे computer में जितनी भी storage होती है वो 0 और 1 की form में होती है अब जो 1 byte है अगर मैं byte की बात करूँ तो वो कितने bits के equal होती है 8 bits अगर आपके computer में इस तरह से आप 8 bits लेते हो अपने data के लिए तो वो total कितनी हो जाती है 1 byte तो these are 8 bits या फिर आप बोल सकते हो 1 byte तो मैंने एक statement लिखी VBA में dim a as byte तो इस statement से क्या हुआ मेरी memory में एक variable a के लिए space जो है वो occupy हो चुकी है और कितनी space occupy हुई है यह मैंने आपको chart में दिखाया था जो आपका byte data type है वो basically आपकी जो space लेता है that is 1 byte या फिर इसको आप 8 bits भी बोल सकते हो तो यह आपके लिए 1 byte reserve करेगा space या फिर 8 bits अब बात आती है कि जब 1 byte space occupy हो जाती है आपकी memory में तो हमें कैसे पता चलेगा कि वो particular data type किस range का data accept करेगा तो अब range की बात करते हैं तो देखी जो first byte है sorry first bit है या तो यह value 0 लेगी या value 1 similarly second bit जो है value 0 लेगी या फिर 1 इसके पास दो ही options है तो इसी तरह third जो आपकी bit होगी वो value 0 लेगी या 1 तो similar process यह चलता रहेगा up to 8th bit तो इसके अगर मैं arrangement की बात करूँ तो यह आएगा 2 raise to power 8 because दो possible solutions है एक bit के लिए तो total 8 bits है तो total possibility हो गई 2 raise to power 8 अगर आप इसको mathematically expand करते हैं तो यह कुछ इस तरह से लिखा जाएगा अब आप इसको solve कर लीजे 16 into 16 that is 256 तो इसका मतलब 1 byte यहाँ पे जब 1 byte memory reserve हो जाएगी तो वो कितने characters तक data ले सकता है that is 256 लेकिन हमें 0 भी इसमें include करनी होती है तो जब 0 आप include करोगे तो 0 से लेकर 255 नमबर तक आप कोई भी value इसको दे सकते हो अब कहने का मतलब यह हुआ कि A की जो minimum value होगी that can be 0 और A की maximum value कितनी हो सकती है 255 अगर आप 255 से उपर कोई value देते हैं suppose आपने 256 दे दी यह 280 दे दी तो उस time पे जब आप अपना VBA का code run करेंगे तो आपको error generate होगा run time error आएगा उसको कैसे resolve करेंगे आप इसकी range का जो data है वो उसको provide करेंगे तो byte की range क्या होगी 0 से लेकर 255 तो इसी तरह से हमारे जो बाकी data types होते हैं उनकी range भी calculate होती है अब जैसे यह care है care लेगा two bytes तो इसको भी आगे हम एक solve कर लेते हैं character के लिए तो अगर मैंने यह statement लिखी dim a as care तो मैंने एक variable a है जिसके लिए memory में कोई space occupy हो गई है और उसमें कैसी value जाएगी care मतलब कोई single character आप उसमें store करवा सकते हो suppose किजिए मैंने उसमें i store करवाना है तो memory में इसमें कितनी bytes occupy करनी है two तो two bytes को अगर मैं bits में convert करूं that will be two into eight तो यह कितनी हो जाएंगी 16 bits तो similarly one two three four five six seven eight nine ten 12 13 14 15 16 तो इतनी memory यह single AI जो है वो reserve करेगा 16 bits अब आपको पता है एक single bit या zero value लेगी या one similarly second bit के लिए दो ही options है zero one वैसे करते करते last bit के पास भी जो options है zero and one तो total इनके combinations को अगर हम define करें two raise to power 16 तो अभी मैंने two raise to power eight calculate किया था that is 256 तो यह हो जाएगा 256 into 256 तो इसको आप solve कर लीजे जो value आएगी उसमें zero include किया जाएगा और total यह range बन जाएगी आपकी character की that is six five five three five zero से लेकर six five five three five इससे उपर का कोई आप number दोगे maximum range से उपर का number दोगे तो आपका जो है वो error generate होगा तो इस तरहां से data type VBA में काम करती है कोई भी variable आप declare करते हो तो उसके साथ उसकी data type का होना बहुत ही important है otherwise compiler को समझ नहीं आएगा कि आप किस तरह का data अपने variable में store करने वाले हो तो आज के tutorial में हमने सीखा data types के बारे में इनी data types को मैं आने वाली videos में और explore करूंगी जो similar types के data types हैं उनको हम एक वीडियो में cover करेंगे जैसे string हो गया care हो गया इन तरह के data types को हम combine करके अपनी videos में मैं आपके लिए लेके आएंगी तो आज की video में इतना ही अगर ये video आपको अच्छी लगी comment करके जरूर बताईएगा चैनल पर लेही है अगर चैनल पर दीगए information आपको अच्छी लगे तो चैनल को जरूर subscribe कीजिए videos को like कीजिए share कीजिए thanks for watching this video keep supporting us